Hello students, welcome to Global Online, this is Ankita Asod, so nature of communication एक बहुत important topic है paper 1 में and इस वीडियो में students MCQs के थूँ आपका ये topic clear हो जाएगा, साथ ही आप लोगों को ये भी पता चलेगा कि इस topic में से कैसे questions आज तक paper में पूछे गए हैं, तो बहुत important series है, आप सभी इसमें अन तक जरूर बने रगिएगा करने के बाद बनाया गया है, इसमें daily life lectures के साथ आपका पूरा syllabus cover तो हो ही जाएगा, साथ ही आप लोगों को हम topic wise MCQs and PYQs भी practice करवाते हैं, ताकि आपको ये पता लगता रही कि जो आप पढ़ रहे हो, उसमें से कैसे questions examination में पूछे जाती हैं, mock test available है बहुत ही जादा important है, ये 5000 plus MCQ question bank, जिसमें हर एक unit wise questions आपको मिल जाएंगे, इसके बाहर से कुछ भी exam में नहीं आता है, तो ये बहुत important हो जाता है, कि आप exam से पहले at least 2-3 बार ये questions को practice कीजिए, new batch हमारा upcoming Monday से start होने वाला है, तो आप इसको join कर सकते हो, and free videos को देखने के ल courses आजाएंगे, जिसके लिए, जो कि exam के लिए काफी है, इसके बाहर से ना आपको कोई book लेने की जरूरत है, ना आपको कोई extra mock test के लिए pay करने की जरूरत है, इस course के बाहर से कुछ भी exam में नहीं आता है, last year भी बहुत से बच्चों ने, सिरफ इसी से पढ़ाई करके अपन होती रहे, आप सभी students इस course को join करने के लिए बस given numbers पर whatsapp के जरीए contact कर सकते हैं, यहाँ पर students आप देख सकते हो, यह है unit number 4, communication का complete syllabus, चो कि आपको UGCnet के official website पर भी मिल जाएगा, इंदी में भी आप यह syllabus देख सकते हो, so one by one हम यहाँ पर एक topic लेंगे, और उसी के base पर हम आप इसको MCQs की मदद से सारे concepts clear करवा देंगे, so पहला question है, which of the following are the characteristic feature of communication, so communication के features या उसकी characteristics पे जाने से पहले आपको मैं बताना चाहती हूँ कि communication exactly क्या होता है, so अब मान लीजे, दो लोग है A and B, A person ने, जो है, A जो है कोई teacher है, and B जो है वो कोई student है, ठीके, person A ने person B को you just in it examination के बारे में information दी, कि exam क्या होता है, क्या इसके benefits होते है, and person B ने उसको अच्छे से समझ लिया, and फिर person B के mind में query आई, कि next exam कब होगा, ठीके, तो ये क्या है, ये दोनों आपस में बात चीत कर र कुछ भी हो सकता है, यहाँ बे तो जैसे मैंने exam का example दिया है, आप लोगों को, ये लोग हो सकता है, movies के बारे में बात कर रहे हो, ये लोग हो सकता है, कई घूमने जाने का plan कर रहे हो, तो communication का कोई भी topic हो सकता है, तो अगर ये concept आपका clear है, तो ये first question आप लोग बहुत easily solve क कर सकते हो, तो इसमें characteristics और feature के लिए four statements given है, जिसमें पहली बोलती है, communication involves exchange of ideas, facts and opinions, यानि की communication में विचार, तथ्य और जो भी opinions होते हैं, किसी particular topic को लेकर कि किसी का जो thought होता है, उसको बदला आदान प्रदान किया जाता है, एक बुसरे तक वो चीज़े share की जाती है, तो ये option बिलकुल correct है, दूसरा option बोलता है, communication involves both information and understanding, यानि की देखो, जैसे मैंने same example आपके लिए मैं लेकर के आती हूँ, A ने कोई information B को दी थी, ठीके, so information तो हो गई, अगर B person जो है, वो उस चीज़े को अच्छे से समझ जाता है, तो वो understanding है, तभी एक communication को successful communication माना जाता है, so इस according statement 1 and statement 2 दोनों ही correct है, तीसरे statement बोलती है, communication is a continuous process, यानि कि ये एक सतक प्रक्रिया है, एक लगातार चलने वाली चीज़े, जैसे माली जीए, मैं हूँ person A, मैंने B को कोई secret बात बताई, लेकिन B ने क्या किया, वो बात C को बता दी, C ने वही बात D को बता दी, and हट फिर के D न अब जैसे मैं आप लोगों को यो जैसे net exam की information दे रही हूँ, आप वो information आगे किसी को दोगे, अगर आप teacher हो तो आप बहुत से students को एक साथ वो information दोगे, तो communication हो रहा है ये teachers और students के बीच में, जो कि ए continuous process होता है, तो ये statement भी बिल्कुल correct है, next statement बोलती है, communication is a circular process, ठीक है, ज circular process है, इस according देखें, तो right answer क्या है, right answer here is option number 1, that is A, B, C and B, so next question पर पढ़ते हैं, यहाँ पर पूछा गया है, which of the following set of statements is correct for describing the human communication process, so यहाँ पर हमें 6 statements given है, हमें बताना है कि human यानि कि जो भी person A है, B से बात कर रहा है, एक person चाहे 10 लोगों से बात करता है, तो उसमें correct statement उसके regard में कौन सी है, यहाँ पर अलग से define नहीं किया गया है, कि यहाँ पर one to one communication हो रहा है, या फिर एक person आगे 50 लोगों के साथ बात कर रहा है, यह mention नहीं किया गया है, so general statements हम लोगों को लेनी है, ठीक है, so इसमें first statement बोलती है, non-verbal communication can stimulate ideas, तो देखो students, non-verbal और verbal, ठीक है, दो चीज़े होती है, verbal and non-verbal, गैर मोखिक और मोखिक, verbal होती है, जो कि हम लोग किसी को बोल कर समझाते है, non-verbal होती है, जो बोली नहीं जाती, जिसमें कि सिरफ हम लोग क्या क करती है, चाहे वो हाथों से इशारा हो, चाहे वो आंखों से इशारा हो, वो non-verbal में आता है, तो पहली statement इसमें बोलती है, कि जो इशारों वाली language होती है, ये बहुत से ideas को generate करने में हमें मदद करती है, ठीक है, so ये वाली statement क्या है, ये वाली statement बिलकुल correct है, दूसरी statement बो यह statement भी बिलकुल correct है दीसरी statement बोलती है Communication is not a universal pancreas ठीक है यानी कि क्या बोला गया है इसमें कि संचार एक सार्व भॉमिक रामबान नहीं है चौती statement बोलती है Communication cannot break down Communication को रोका नहीं जा सकता यह इसमें पूछा गया है ठीक है लेकिन Communication को रोका भी तो जा सकता है बीच में जैसे मैंने previous question में example लिया था A ने कोई बात B को बताई B ने कोई बात C को बताई हो सकता है C वो secret को रख ले वो आगे D को बताई ही ना तो Communication को break down भी किया जा सकता है तो यह statement गलत है यहां तक इसमें पुछा गया है कि Communication cannot break down तो यह statement बिलकुल correct है तो 1, 2, 3 and 4 यह सभी statements बिलकुल correct है तो right answer है यहां पर option number C तो यहां पर देखते हैं बाकी की दो statements क्यों incorrect है क्योंकि इसमें बोला गया है More communication means more effective learning by students तो यानि कि इसमें बोला गया है ज़्यादा बातचीत करेंगे तो ज़्यादा effective learning होगी ऐसा तो नहीं होता है ठीक है यह general statement है and last statement बोलती है value of what is learned through classroom communication is not an issue for students तो जो भी values classroom में students को सिखाई जाती है उसका कोई role नहीं होता उसका कोई issue नहीं होता students को अगले question पर पढ़ते हैं इसमें बूचा गया है as a good classroom communicator you are supposed to know your so अब देखो classroom communication की बात यहाँ पर की गई है अभी तो हमारी क्या चल रही है online classes चल रही है लेकिन आज से पहले क्या था आज से पहले offline classes हम लेते थे तो एक student ठीक है माल लीजे यहाँ पर 50 students है and सिरफ sorry एक ही teacher है है ना ऐसा ही होता है so एक अच्छा classroom communication कब माना जाता है जब audience emotions audience के emotions से हम लोग जुडे हो जब एक teacher और students आपस में emotionally attached होंगी तो क्या वह एक अच्छा communication होगा तीसरा है silent cues यानि की मौन संकेत देना तीसरा है artful pauses and चौथा है counter arguments so इसमें देखो right answer जो है वो है option number 3 that is कलात्मक्थ हराव कलात्मक्थ हराव क्या होता है अब देखो students जैसे कि मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ क्या हो रहा है मैं बीच बीच में pause ले रही हूँ कुछ एक statement बोलने के बाद में थोड़ा सा चाहिए एक से दो second जादा नहीं एक से दो second का हम pause लेते हैं जो कि बहुत important होता है students को ये identify करने के लिए कि अब हमारी अगली statement शुरू हो चुकी है अगर हम लोग ये artful pause ना ले बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता कि कहाँ पे हमें रुकना है किसी statement के बाद कहाँ पे हमें continue रहना है इसकी वज़े से क्या होता है पूरी statement का मतलब ही change हो जाता है तो अगर जैसे कि आप सभी use the senate exam दे रहे हो इसका मतलब है आप लोग teacher बनने वाले हो तो अब देखो effective communication यहां पर यह नहीं बोला गया कि class में communicate हो रहे हैं किसी पार्क में communicate कर रहे हैं किसी के घर में बैठके हम communicate कर रहे हैं कुछ नहीं बोला है बस यह बोला है कि एक प्रभावी संचार के लिए सहायत की आफशक्ता होती है तो किस सहायक की आफशक्ता होती है Economic Environment यहाँ पर अंसर आलरेडी आप देख सकते हो ठीक है, तो यहाँ पर पुछा गया है Economic Environment यानि कि किसी की आर्थिक स्थिती क्या है दूसरा है Political Environment यानि कि राजनितिक वातावरन होना चाहिए तीसरा है Social Environment यानि कि सामाजिक वातावरन बहुत इंपोर्टेंट होता है Communication को अच्छा बनाने के लिए ठीक है, अब देखो क्या है जैसे मानलीजी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ आप लोग किसी और टीचर से भी पहले पढ़ चुके होंगे अपने स्कूल लेवल में, अपने कॉलेज लेवल में तो होता कि जिस टीचर के पढ़ाने का तरीका आपको अच्छा लगता है आप कोशिश करते हो कि हम भी वैसा ही पढ़ाएं ये नैचुरल चीज़े होती है किसी भी हूमन में तो ये भी एक सोशल इंवर्मेंट का पार्ट होता है कि हम लोग जैसे लोगों के बीच रहते हैं हम लोग वैसे ही कम्यूनिकेट करते हैं वैसे ही हमारी एफेक्टिव कम्यूनिकेशन बढ़ती जाती है अगर मान लीजे मैं थोड़ा टपोरी स्टाइल में आपको बढ़ाती ये मेरी कम्यूनिकेशन स्किल्स में भी हो सकता है कुछ को अच्छी नहीं लग रही होंगी तो वो क्या है वो एक एफेक्टिव कम्यूनिकेशन नहीं माना जाता तो एक सोशल एंवार्मेंट होना इसके लिए समाजिक वातावरन होना इसके लिए बहुत इंपोर्टिट है कि कैसे समाज में हम रह रहे हैं कैसे लोगों से हम पढ़ रहे हैं कैसे लोगों के साथ हम लोग बाचित कर रहे हैं अगला क्वेशन है in the process of communication which one of the following is in the chronological order so chronological order यानि कि देखो हिंदी में मैं आपको बताती हूँ संचार की प्रक्रिया में निमन लिखित में से कौन सा कालानू क्रमिक क्रम में है यानि कि अगर देखो दो लोग बात चीत कर रहे हैं फिर से मैं A और B की बात करती हूँ या फिर जैसे हम टीचर है मैं आपकी टीचर हूँ अंकिता आप मेरे स्टुडेंट हो X, Y, Z हम लोग आपस में बात चीत कर रहे हैं तो सबसे पहले बात चीत करने के लिए कौन सी चीज हमें important होती है तो सबसे पहले बात चीत करने के लिए एक communicator की जरूरत है अब मालीजे कि मैं अकेली हूँ ठीक है मैं आप लोगों को पढ़ाना चाती हूँ लेकिन मेरे live lecture में कोई भी नहीं आया suppose एक भी person मेरे live lecture में नहीं आया तो मेरे पास कोई communicator ही नहीं है तो सबसे पहले किसे भी communication के लिए communicator यानि की साथी की जरूरत है जिससे हम बातचीत करें अब A को अपना साथी B तो मिल गया जिससे वो बातचीत करना चाता है उनके पास कोई topic भी होना चाहिए कोई message भी होना चाहिए जिससे वो बात करें अगर उनके पास बातचीत करने का कोई टॉपिक ही नहीं है तो वो क्या करेंगे वो चुपचाप से बैठे रहेंगे तीसरी चीज होती है medium, कि कैसे वो बातचीत करने वाले हैं, वो face to face बात कर रहे हैं या फिर वो लोग mobile phone में बात कर रहे हैं या फिर वो लोग chat कर रहे हैं तीसरा आता है receiver यानि कि अब मान लीजिए कि person A बोल रहा है कुछ भी लेकिन person B एक communicator तो है लेकिन वो receiver नहीं कर पा रहा है उसकी बात को वो समझ ही नहीं पा रहा है उसकी बात को कि ये क्या कहना चाता ह और चौथा है effect effect के बारे में कपता चलता है जब person B उसकी बात को अच्छे से समझ जाएगा और उसको वो feedback देना शुरू कर देगा आपको पता है कई बार ऐसा आपके साथ भी जरूर हुआ होगा कि जैसे मैं कुछ बोले जा रही हूं बोले जा रही हूं सामने वाला कुछ सुनी नहीं रहा सामने वाले को वो बात समझ आना वो अलग चीज है लेकिन वो इंट्रस्टेड ही नहीं है वो उस चीज को सुनी ही नहीं रहा है तो उसका मतलब है कि हमारी बात effective नहीं है हमारी बात effective कब होगी जब person B जो है सामने वाला जो है उसका response देने शुरू कर चाहे वो इस बात पर कोई भी हमें डांट देता है चाहे वो इस बात पर अच्छा है कुछ भी बोले बस फीडबाइक दे that is called effect system ठीक है so communication I hope students यहां से आपका बिल्कुल clear हो चुका है so आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया कि communication क्या होता है तो अगर आप लोगों का communication का basic बिल्कुल clear हो चुका है so आगे आने वाले lectures definitely आप लोगों को बहुत easy लगेंगे and बहुत ही इसी तरह से interesting way में मैं आपको पढ़ाऊंगी तो students next question पर जाने से पहले अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रही है आपको कोई भी query अभी तक के five questions में नहीं है तो please comment कर दीजे ताकि मैं daily आप लोगों के लिए इसी तरह के sessions ले करके आओ तो next question जो है ये आप students के लिए एक homework question है ये हर एक video में मैं आपके लिए ले करके आओंगी जिसका answer उसके next lecture में मैं आपको बताओंगी तो देखो ये question अभी के previous five questions पर based है जिसका answer आप लोग मुझे comment करके बताओगे तो इस question में बोला गया है a good communicator is the one who offers to his audience so एक अच्छा communicator कब होता है मान लीजिए person A है उसकी audience में 100 लोग है उसकी class में 100 लोग है तो वो एक अच्छा communicator कब होगा जब वो audience को क्या provide कराएगा options आपके सामने है जो भी इसका answer है मुझे comment करके बताओगे और इसका correct answer किसके student ने दिया है यह मैं कल के lecture में आपको बताओगे ठीक है आज की ये वीडियो आप सभी students को पसंद आई है कोई doubt है कोई query है या कुछ कहना चाहते है उस वीडियो के बारे में तो जरूर मुझे comment कीजेगा thank you so much for watching this video and I wish you all the way